नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी YouTube channel hot reviews पर। तो इस वीडियो में मैं आपको Netflix की सीरीज़ एलिट के सीज़न दो का बेसिक प्रीमाइस देने के साथ उसमें आने वाले हॉट सीन्स की कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो। तो सीरीज़ में आपको टोटल आठ एपिसोड्स देखने को मिल जाते हैं, जिनकी एपिसोडिक लेंथ पैंतालीस से पचास मिनट के बीच वेरी करती है। सीरीज़ की स्टोरी बिलोंग करते हैं crime thriller teen drama genre को एंड इसे आप हिंदी के साथ दूसरी रीजनल लैंग्वेज में एंजॉय कर सकते हो। सीरीज़ की कास्टिंग में आपको सीज़न वन की ही कास्ट दोबारा से देखने को मिल जाती है, जिसमें बस दो तीन नए कास्ट मेंबर्स देखने को मिलते हैं। सीरीज़ की बेसिक स्टोरी की बात करूँ तो कहानी वही सीज़न वन की एंडिंग से शुरू होती है, जहाँ पर सैमुअल अपने भाई नैनो को निर्दोष साबित करने में लगा हुआ होता है, वही बाद में लापता हो जाता है, जिसके बाद कहानी फ्लैशबैक और प्रेजेंट दोनों तरफ से आगे बढ़ती है, जिसे आप Netflix पर देखकर एंजॉय कर सकते हो। अब सीज़न दो के हॉट सीन्स पर जाने से पहले अगर आपने इसके सीज़न वन में आने वाले हॉट सीन्स की मेरी रिव्यू वीडियो ना देखी हो तो उसकी लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगी। तो इसी के साथ इस वाले सीज़न में आने वाले हॉट सीन्स की बात करूँ तो उसकी डिटेल्स कुछ इस प्रकार से है। तो सीरीज़ के एपिसोड वन में पहले एक क्लब के अंदर Danna Paola का बहुत ही पैशनेट लिपलॉक सीन और बाद की टाइमिंग पर छोटा सा अफेक्शन के बाद लिपलॉक सीन दिखाया गया है। इसके बाद एपिसोड दो में एस्तर एक्सपोसितो का बहुत ही पैशनेट लॉन्ग लिपलॉक करने के बाद हॉट लव मेकिंग सीन देखने को मिल जाता है। अब एपिसोड तीन में एस्तर एक्सपोसितो का एक छोटा सा पैशनेट लिपलॉक सीन देखने को मिलता है। एपिसोड तीन में एस्तर एक्सपोसितो का न्यूड पोजीशन में hot hanky panky scene passionate lip lock करने के बाद मेंशन टाइमिंग पर से दोबारा से न्यूड सीन देखने को मिल जाता है। दोबारा से एपिसोड तीन में मीना इल हमानी का बहुत ही passionate long steamy lip lock scene देखने को मिल जाता है। अब एपिसोड चार की शुरुआत में ही मीना इल हमानी का हॉट अफेक्शन सीन देखने को मिलता है। इसके बाद एपिसोड चार में एस्तर एक्सपोसितो का छोटा सा lip lock plus affection scene देखने को मिल जाता है। एपिसोड चार में मीना इल हमानी का back to back long passionate hot steamy lip lock scenes और बाद की टाइमिंग पर स्विमिंग पूल के अंदर भी लिपलॉक सीन देखने को मिल जाता है। इसके बाद एपिसोड पाँच में एस्तर एक्सपोसितो का एक छोटा सा हॉट स्टीमी लिपलॉक सीन देखने को मिलता है। एपिसोड पाँच में पहले एक कपल का छोटा सा किसिंग सीन और बाद की टाइमिंग पर Danna Paola का हॉट अफेक्शन सीन देखने को मिल जाता है। बात करें एपिसोड छः की तो एस्तर एक्सपोसितो का कार के अंदर हॉट स्टीमी लिपलॉक के साथ अफेक्शन सीन देखने को मिल जाता है। अब एपिसोड सेवन में मीना अल हमानी का बहुत ही पैशनेट लॉन्ग लिपलॉक करते हुए ज़बरदस्त अफेक्शन सीन के बाद की टाइमिंग पर एमएमएस क्लिप में हैंकी पेंकी सीन दोबारा से देखने को मिल जाता है। तो इन दोनों को मिस करने की गलती बिल्कुल भी मत करना।
दोबारा से एपिसोड सेवन में ही Danna Paola का बहुत ही passionate long steamy lip lock scene mention timing पर से कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल जाता है। और आखिर में एपिसोड एट में Danna Paola का अंडर द डाइनिंग टेबल एक अफेक्शन टाइप का सीन देखने को मिल जाता है।